हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ TradinglabHindi चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बनाएंगे स्विंग ट्रेडिंग के लिए एक स्कैनर, जिसके थ्रू आप स्विंग ट्रेडिंग के stocks को फाइंड कर सकते हैं। और देखिए, आज की डेट में निफ्टी बहुत ज़्यादा ओवर हीटेड हो चुका है और अब एक्सपेक्टेड है कि निफ्टी में करेक्शन आएगी, क्योंकि देखिए निफ्टी 10,000 के लेवल के आसपास पहुंच रहा है और 10,000 के आसपास जो है बहुत तगड़ी रेजिस्टेंस मिलने की उम्मीद है। तो इस वजह से देखिए हम जो है शॉर्ट जो स्विंग ट्रेड्स हैं उनको फाइंड करने की कोशिश करेंगे। और मेरे पास देखिए एक सब्सक्राइबर है, उनकी रिक्वेस्ट आई थी कि जो शॉर्ट ट्रेड्स हम स्विंग ट्रेडिंग में, जिसमें कि हम एक से ज़्यादा दिन पोजीशन होल्ड कर सके, मे बी पाँच दिन, एक हफ्ता, तीन दिन, लेकिन एक से ज़्यादा दिन कैसे होल्ड कर सकते हैं, आ, उसके बारे में कुछ बताइए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इसी चीज़ को डिस्कस करेंगे। और एक अनाउंसमेंट दोस्तों, अगर आप TradinglabHindi का फ्री जो है technical analysis का प्रीमियम कोर्स चाहते हैं फ्री, तो आप जो है मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप का नंबर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें हम technical analysis, candlesticks, chart patterns, market phases, trading basic, basic concepts, stock charts, trading time frame, सारी चीज़ें कवर करते हैं। ये वाला लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा। इस लिंक पे सारा कुछ मैंने दिया हुआ है कैसे आपको ये फ्री कोर्स अवेलेबल होगा। आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं कोई क्वेरी हो तो। तो दोस्तों यहाँ पे डायरेक्टली एक और अनाउंसमेंट दोस्तों, जिन भी ट्रेडर्स ने, क्योंकि देखिए इस समय लॉकडाउन चल रहा है और जहां देखिए जिन भी ट्रेडर्स के जो अकाउंट्स हमारे थ्रू ओपन हो रहे हैं, देखिए आपको एक अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट हमारे थ्रू ओपन कराना पड़ता है और हम आपको ये फ्री कोर्स दे देते हैं। तो देखिए उनके जो भी ट्रेडर्स हैं, मैं इस वीडियो के माध्यम से ये बताना चाहूँगा कि जो लॉकडाउन के कारण जो है उनके ट्रेडिंग अकाउंट्स की कंफर्मेशन मेरे एंड पे अपडेट होने में टाइम लग रहा है और तीन से चार दिन का डिले चल रहा है। तो उनको मैं कोर्स जो है वो थोड़ी कंफर्मेशन के बाद ही शेयर कर पाऊँगा, जो कंफर्म हो जाएंगे उनके अकाउंट्स मेरे एंड पे। तो इसके लिए मैं बिल्कुल क्षमा चाहूँगा आपसे कि कोर्स आपको जो फ्री कोर्स मैं प्रोवाइड करता हूँ उसमें थोड़ा सा डिले होगा दो से तीन दिन का दोस्तों। तो उसके लिए मैं आपसे बिल्कुल आई अपोलोजाइज फॉर that कि आपको ये कोर्स थोड़ा थोड़ा सा देरी से मिलेगा, दो से तीन दिन की। तो दोस्तों यहाँ पे आ, देखिए आज हम बनाएंगे चार्टिंग पे स्कैनर। अब चार्टिंग पे चलते हैं दोस्तों। चार्टिंग की ये साइट है, चार्टिंग बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है दोस्तों। अगर आप यूज़ करें इसे, इसके फीचर्स को यूज़ करें तो फ्रीली आप जो है इतना कुछ इस आ, स्कैनर में यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, मैं बता नहीं सकता। तो यहाँ क्रिएट स्कैन पे जाएंगे और आज हम बनाएंगे आ, एक अच्छा सा जो है स्कैनर जो शॉर्ट ट्रेड्स हमारे लिए ढूंढ के लाएगा। शॉर्ट ट्रेड्स और वो भी आपके डेली के टाइम फ्रेम पे। तो दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली कंडीशन मैं लगाऊँगा, देखिए मैं मूविंग एवरेजेस को यूज़ करूँगा और यहाँ पे दोस्तों मैं सिंपल मूविंग एवरेज यूज़ करूँगा। देखिए यहाँ एस एम में सिंपल आता है इंडिकेटर्स में और मैं कुछ जो है ट्रेंड पता करने की कोशिश करूँगा। और यहाँ देखिए काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं आपके पास, one minute, two minute, three minute, five minute, ten minute, fifteen minute, twenty, twenty five भी आ गया है, थर्टी मिनट। तो मैं यहाँ पे लेटेस्ट लूँगा। लेटेस्ट क्या होता है दोस्तों? लेटेस्ट होता है डेली के चार्ट पे। जो डेली का चार्ट होता है ना दोस्तों, यहाँ पे चलेंगे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे देखें निफ्टी का अगर आप चार्ट देखें तो ये निफ्टी की एक दिन की कैंडल है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये लेटेस्ट जो है वो डेली के चार्ट को रेफर कर रहा है। ये डेली के जो चार्ट है दोस्तों उसको रेफर कर रहा है ये आ, लेटेस्ट। तो मैं यहाँ क्या कहूँगा कि लेटेस्ट जो क्लोजिंग प्राइस है और मैं सिंपल मूविंग एवरेज उस पर कैलकुलेट करूँगा टेन पीरियड की, और मैं यहाँ कहूँगा कि क्रॉस्ड बिलो यूज करूँगा मैं दोस्तों। यहाँ क्रॉस्ड बिलो, क्रॉस बिलो मतलब 10 पीरियड की जो मूविंग एवरेज है वो क्रॉस करी हो आज के दिन किसको दोस्तों। यहाँ पे भी मैं एक दूसरी सिंपल मूविंग एवरेज ही यूज करूँगा और मैं सिंपल मूविंग एवरेज लेटेस्ट पे ही रहने दूँगा और मैं यहाँ 50 पीरियड की सिंपल मूविंग एवरेज यूज करूँगा कि मेरी ले जो 10 पीरियड की सिंपल मूविंग एवरेज है वो लेटेस्ट यानी आपके जो आ, डेली के चार्ट में उसका जो क्लोजिंग प्राइस चल रहा है आ, उसके ऊपर पिछले 10 दिन की एवरेज को कैलकुलेट करें, यानी पिछले 10 दिन की एवरेज को कैलकुलेट करें और वो 10 पीरियड की जो सिंपल मूविंग एवरेज आएगी वो आज क्रॉस करके 50 को नीचे की तरफ गई हो। इसका मतलब जो शॉर्ट टर्म ट्रेंड है वो मीडियम टर्म ट्रेंड को क्रॉस करके नीचे की तरफ गया है। दूसरी जो कंडीशन लगाऊँगा दोस्तों, मैं वो एक सिंपल मूविंग एवरेज फिर यहाँ इंक्लूड करूँगा और मैं यहाँ कहूँगा कि लेटेस्ट यानी डेली चार्ट के ऊपर ही चले। और अब मैं यहाँ कहूँगा जो मीडियम टर्म ट्रेंड है, मीडियम टर्म ट्रेंड मेरा जो है दोस्तों वो भी क्रॉस्ड बिलो आके, क्रॉस्ड बिलो आके किसको, क्रॉस्ड बिलो आके ये भी एक सिंपल मूविंग एवरेज होगी और वो होगी आपकी 200 पीरियड की मूविंग एवरेज। तो ये भी लेटेस्ट जो क्लोजिंग प्राइस पे, तो यानी 50 पीरियड की जो मीडियम टर्म मूविंग एवरेज है वो 200 पीरियड की लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज को क्रॉस करके नीचे आई हो। तो मेरा 10 वाली जो है 50 को क्रॉस करके नीचे आई हो और 50 वाली 200 को क्रॉस करके नीचे आई हो। तो इससे आपको क्या कंफर्मेशन मिलेगी कि शॉर्ट टर्म जो बिल्कुल जो शॉर्ट टर्म Trend है वो मीडियम टर्म Trend के नीचे आ गया और जो मीडियम टर्म Trend है वो लॉन्ग टर्म के भी नीचे आ गया। तो तीन आपको कंफर्मेशन मिल गई यहाँ पे एक शॉर्ट जाने के लिए। इसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आरएसआई लूँगा। ये आरएसआई इंडिकेटर आपको पता होता है, आरएसआई लूँगा और मैं क्या कहूँगा कि आरएसआई जो होता है दोस्तों वो क्रॉस्ड बिलो हो। अब क्रॉस्ड बिलो क्यों कहूँगा दोस्तों मैं, क्रॉस्ड बिलो नंबर 60। देखिए आरएसआई जब 70 के ऊपर हो जाता है तो वो बहुत ओवरबॉट हो जाता है और वहाँ से एक रिवर्सल आने की प्रोबेबिलिटी, संभावना बढ़ जाती है। अब मैं यहाँ का क्या कहूँगा कि जब वो 60 के नीचे चला जाता है, क्रॉस करके 60 के जिन stocks में नीचे जा रहा है वो वाले stocks मुझे इंक्लूड करने हैं। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या कहूँगा कि जो लेटेस्ट मेरा MACD है, देखिए यहाँ मैं इंडिकेटर्स का भी यूज़ कर रहा हूँ और ऑसिलेटर्स का भी यूज़ कर रहा हूँ। जो मेरी लेटेस्ट MACD line है जिसके की पैरामीटर्स मैं डिफ़ॉल्ट ही रहने दूँगा 26 12 9, वो जो है दोस्तों क्रॉस करा हो, क्रॉस बिलो ज़ीरो। आपको पता है MACD अगर आपने यूज़ किया है दोस्तों, मैं इस इस वीडियो में MACD, RSI, moving averages, simple moving averages और मूविंग एवरेज के क्रॉस ओवर ये सब कवर नहीं करूँगा। मैं आपको सिर्फ यहाँ पे एक स्कैनर बनाना सिखा रहा हूँ। मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर्स आपको सीखने हैं तो उस पर भी मैं आगे वीडियोस बना दूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक और कंडीशन मैं लगाऊँगा, एक जो फाइनल कंडीशन होगी मेरी, जो बिल्कुल जो है आखिरी हथौड़ा होगा, वो जो होगा एक सिंपल मूविंग एवरेज की कंडीशन और लगेगी। क्या कंडीशन है, जिसमें कि मैं कहूँगा कि सिंपल मूविंग एवरेज जो 10 है वो जो है वो मेरी क्रॉस करके cross below cross below use कर रहा हूं मैं। पहले मैं आपको क्या यूज करता था, greater than less than use करता था, लेकिन अब हम डायरेक्टली फाइंड करें कि आज के दिन क्या-क्या stocks जो है वो शॉर्ट जाने के लिए आए हैं। तो यहाँ पे लेटेस्ट जो क्लोजिंग, लेटेस्ट जो मेरी 10 पीरियड की सिंपल मूविंग एवरेज है वो क्लोज करके आ, जो क्रॉस बिलो हो किसको, सिंपल मूविंग एवरेज 200 को। तो 50 वाली भी 200 को क्रॉस करके नीचे आई हो और 10 वाली भी 200 को क्रॉस करके, यानी मीडियम टर्म Trend भी क्रॉस करके नीचे की तरफ आया हो और शॉर्ट टर्म Trend भी क्रॉस करके नीचे की तरफ आया हो और शॉर्ट टर्म Trend जो है वो मीडियम को क्रॉस करके भी नीचे की तरफ आया हो, आरएसआई भी 60 के नीचे गिरा हो और एमएसीडी लाइन भी जीरो, जो उसका जीरो लेवल होता है, जीरो लेवल के नीचे गिरी हो। तो सारी कंडीशन मैंने यहाँ पे लगा दी है जो मैं लगा सकता हूँ। और मैं इसको यहाँ से कैश सेगमेंट से फ्यूचर्स में करूँगा, क्योंकि देखिए फ्यूचर्स में क्या होता है दोस्तों, फ्यूचर्स में के जो स्टॉक होते हैं उनमें जो ओपन इंटरेस्ट और फ्यूचर्स का जो ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप होते हैं, उसके कारण ये कंडीशंस ज़्यादा अच्छी चलती हैं। कैश में जो है आपके ऐसे stocks भी आ जाते हैं जिनके अंदर जो है मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ मैं इस क्या करूँगा, रन स्कैन करूँगा। अब देखिए रन स्कैन आप कब करोगे, आ, देखिए आपको रन स्कैन, देखिए मैं इसको यहाँ पे एनी कर दूंगा कि मेरी कोई भी कंडीशन जो है मीट हो जाए, ठीक है, कोई भी कंडीशन मेरी इसमें मीट हो रही हो, क्योंकि देखिए ये काफ़ी सारी कंडीशन है और ऐसी जो कंडीशन है उनकी सारों की मिलना, सारों का प्रोबेबिलिटी मीट होना ये बड़ा मुश्किल होता है। तो आपको क्या करना है, कोई भी एक कंडीशन मीट हो जाए, क्योंकि देखिए क्रॉस्ड बिलो है, लेस देन कर दोगे तो बहुत सारे स्टॉक आ जाएंगे यहाँ पे। मैंने पहले जो वीडियोस हैं उनमें लेस देन ही करके दिखाया, तो मेरे व्यूअर्स ने, मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे। देखिए कमेंट्स मैं पढ़ता रहता हूँ और आप कमेंट्स ज़रूर कीजिए और मुझे व्हाट्सएप कोई भी क्वेरी हो व्हाट्सएप ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे आ, जो भी आपके काफ़ी सारे stocks आते हैं उनकी कंडीशन जो है वो उनकी उसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो क्रॉस्ड बिलो से क्या होता है कि आपके पास बहुत लिमिटेड stocks आएंगे और यहाँ पे कोई भी एक कंडीशन मीट हो रही होगी, क्योंकि देखिए सारी कंडीशन का मीट होना एक ही दिन पे बड़ा मुश्किल है। कहीं पे ये वाली ये वाला क्रॉस्ड बिलो मीट हो रहा होगा, कहीं पे ये नहीं हो रहा होगा। लेकिन अगर लेस देन की बात करें कि 10 वाली लेस देन 50 हो, 50 वाली लेस देन 200, तो ऐसे तो स्टॉक आपके पास पचासियों आ जाएंगे, लेकिन ये वाले बहुत लिमिटेड स्टॉक आएंगे। जैसे देखिए सन फार्मा, सन फार्मा आपके पास स्टॉक आया है। मैं यहाँ पे चार्ट पे चलूंगा और चार्ट पे डायरेक्टली जो है यहाँ सन फार्मा को लगाऊंगा और मैं यहाँ देखिए मेरे पास कुछ व्यूज़ बने हुए हैं। यहाँ पे मैं डेली का जो व्यू है उसको जो है यहाँ पे आ, कर लूँगा। तो यहाँ पे देखिए ये वाला ये वाला स्टॉक बहुत ज़्यादा बेरिश हुआ है और ये वाला स्टॉक आपको बहुत ज़्यादा इसने गिरावट दिखाई है। ऐसे ही दोस्तों मैं दूसरा वाला स्टॉक लगाऊंगा सन टीवी। तो दोस्तों यहाँ पे ये एक स्कैनर है जो आपको एक कंडीशन देता है और आपको कुछ ना कुछ एक, देखिए कोई भी एक कंडीशन इसमें मीट हो रही होगी तो आपको ये एक स्टॉक जो है ये निकाल के दे देगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपना एनालिसिस करना है। एनालिसिस करने के तरीके मैं आपको वीडियो पे बता चुका हूँ। आपको Trend का एनालिसिस कैसे करना है, Trend की स्ट्रेंथ का एनालिसिस कैसे करना है, मोमेंटम का एनालिसिस कैसे करना है। और देखिए मोमेंटम ट्रेडिंग मुझे लगता है कि आपको थोड़ा बताना चाहिए, क्योंकि मोमेंटम ट्रेडिंग मेरे पास बहुत रिक्वेस्ट आई थी, क्योंकि कम समय में हम प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं। तो मैं सोच रहा हूं कि उसके ऊपर भी आपको कुछ एक्सपीरियंस जो है अपना मैं शेयर कर दूं मोमेंटम ट्रेडिंग के ऊपर भी। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको ये स्कैनर बनाना सिखाया है। स्कैनर बनाना मेरा मेन एम था, और भी स्कैनर्स बनाएंगे जो भी आपको पसंद हो, आपको लगता हो अपने एक्सपीरियंस से अच्छे हैं, तो मुझे व्हाट्सएप कीजिए, मैं उनके ऊपर ही वीडियो बनाऊंगा। और उनके जो भी आप स्कैनर्स आपको लगता हो आपके अपने एक्सपीरियंस से इंट्राडे के स्कैनर्स हैं, उनको मैं वीडियो के माध्यम से अपने चैनल पे बना के अपलोड कर दूंगा ताकि आप भी फ़ायदा उठा सकें और ट्रेडर्स भी फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों जो भी मैं आपसे stocks SHARE करता हूं दोस्तों, वो इंट्राडे के वो बहुत ही प्रीमियम आपके लर्निंग के लिए होते हैं, फ्री होते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। तो TELEGRAM CHANNEL आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करूंगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट, SHARE, सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। दोस्तों आप देखिए वीडियो वॉच करते हैं लेकिन बेल सब्सक्राइब कर लेते हैं, लेकिन बेल आइकन को अगर प्रेस नहीं करते तो वीडियो की नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करेंगे। थैंक यू दोस्तों।